Hello friends, welcome to Ssc coaching centre. दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही बढ़िया क्लास लेकर के आ रहे हैं। ये क्लास आपको हो सकता है बीच बीच में मिलती रहे, क्योंकि ये प्रश्न की भी जानना बहुत जरूरी होता है। प्रश्न है कि भोजन का अनिवार्य अवयव है, तो कार्बोहाइड्रेट होता है भोजन का अनिवार्य अवयव। ये G.k G.S से जो रिलेटेड प्रश्न होते हैं मैं आपके लिए लेके आता रहूंगा। अगला प्रश्न है कि कैप्सूल का आवरण बना होता है, जो कैप्सूल का जो आवरण है वो किसका बना होता है भाई? कैप्सूल का आवरण स्टार्च का बना होता है। नोट करते जाइए, चाहे याद कर सके तो याद है, अगर पहले से आपको याद है तो आप बता सकते हैं कमेंट करके, सर हमें पहले से याद कर रखिए। कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन का काम करता है? तो कार्बोहाइड्रेट है जो मानव के शरीर में जाकर ईंधन का कार्य करता है। समझ में आ गया? अब देखेंगे आगे। अगला प्रश्न है, कौन सा शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? ग्लूकोज। आपने देखा होगा गर्मी के समय में आपकी एनर्जी डाउन हो जाती है, तो आप क्या करते हैं, एक ग्लूकोज का पाउच लाते हैं और एक गिलास में एक चम्मच पानी, वो एक गिलास पानी में एक चम्मच ग्लूकोज डाल के पी लेते हैं, तो आपको थोड़ा राहत मिल जाती है। तो ये एनर्जी का काम करता है, ऊर्जा का कार्य करता है ग्लूकोज। मार्केट से आप ग्लूकोज का पाउच लाते होंगे, गर्मी के समय में अधिकतर लोग पीते हैं, ठीक है। तो यहां पर ग्लूकोज तुरंत ऊर्जा का, तत्काल ऊर्जा का काम करती है। शहद का प्रमुख घटक है, तो शहद का प्रमुख घटक होता है वो होता है फ्रक्टोज। याद रखेंगे इस बात को, फ्रक्टोज शहद का प्रमुख घटक है। शहद में मुख्यतः होते हैं, शहद में मुख्यतः क्या चीज होती है भाई? कार्बोहाइड्रेट होते हैं। क्लियर सभी को? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। सर्वाधिक ऊर्जा कौन सी चीज है जो भाई प्रदान करती है? कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा ऊर्जा प्रदान करता है मानव शरीर में। कार्बोहाइड्रेट का ध्यान रखें। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है ग्लाइकोजन। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः, पुनः मतलब दोबारा से संग्रह होता है, तो ग्लाइकोजन, ठीक है। एथलीट को किससे जल्दी और ज्यादा ऊर्जा मिलती है? जो एथलीट होता है उसको किस चीज से सबसे जल्दी और सबसे ज्यादा ऊर्जा मिलती है? वो भी कार्बोहाइड्रेट से ही मिलती है। सर्वाधिक ऊर्जा भी कार्बोहाइड्रेट प्राप्त करता है और एथलीट को जो सबसे ज्यादा ऊर्जा मिलती है सबसे जल्दी, वो भी कार्बोहाइड्रेट से ही मिलती है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है तो भाग प्रति बिलियन में। समझ लेना इस प्रश्न को, अच्छा है। जो रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है तो किसी ना किसी चीज में तो व्यक्त किया जाएगा। जो रक्त ग्लूकोज का स्तर है व्यक्त किएंगे, दर्शाएंगे किसी ना किसी चीज में, तो जिस चीज में दर्शाते हैं उसी का नाम है भाग प्रति मिलियन में, ठीक है।
अगला प्रश्न, प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल आवश्यक होते हैं? भाई प्रोटीन बनाना है तो कितने अमीनो अम्ल की जरूरत पड़ेगी? 20 अमीनो अम्ल की जरूरत पड़ेगी प्रोटीन बनाने के लिए। शरीर में ऊतकों का निर्माण कैसे होता है? प्रोटीन से होता है। जो शरीर के अंदर ऊतक काम करते हैं उनका जो निर्माण होता है वो प्रोटीन के द्वारा होता है, प्रोटीन से। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रोटीन को क्या माना जाता है? भाई प्रोटीन को क्या माना जाता है? शरीर का निर्माण करने वाला। भाई शरीर के अंदर प्रोटीन की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है, ये आप जानते हैं। और शरीर का निर्माण प्रोटीन नहीं होगा तो शरीर का निर्माण भी नहीं होगा। जब कोई छोटा बच्चा होता है तो आप उसे प्रोटीन वाली चीज खिलाते हैं, प्रोटीन वाले पाउडर वाले डब्बे लेके आते हैं उसके ग्रोथ के लिए, उसके निर्माण के लिए अच्छे से। तो प्रोटीन का, प्रोटीन को क्या माना जाता है? शरीर का निर्माण करने वाला, ये बात आप जानते हैं। अगला प्रश्न, एंजाइम मूल रूप से क्या है? एंजाइम मूल रूप से क्या होता है भैया? वो भी एक प्रोटीन होता है। अगला प्रश्न, अल्फा केराटिन एक प्रोटीन है जो, अल्फा केराटिन वो भी एक प्रोटीन है जो कि त्वचा में उपस्थित है। जो त्वचा होती है, जो चमड़ी होती है, उसमें उपस्थित है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत होता है बयालीस परसेंट। ये शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो तीनों प्रश्न हैं यहाँ पे। सोयाबीन में प्रोटीन का जो प्रतिशत है वो कितना होता है? बयालीस परसेंट। किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो चावल आप रेगुलर, बहुत से घर में रेगुलर खाते हैं, कभी-कभी खाते हैं और सभी लोग अधिकतर खाते हैं, कभी महीने में एक बार या डेली या चार पांच दिन बाद अधिकतर लोग चावल खाते ही खाते हैं। लेकिन उनको ये बात मैं बता दूं कि चावल में प्रोटीन नहीं होता बिल्कुल भी। आप चावल खाते तो हैं, शौक के लिए खाते हैं, लेकिन उसमें बिल्कुल भी प्रोटीन नहीं होता, चाहे आप कितने भी चावल खा लें। अगला प्रश्न, किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? सोयाबीन में। सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें पाया जाता है? सोयाबीन में पाया जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। पहले आप मुझे ये बताइए कि ये प्रश्न आज के जो मैंने कराए हैं वीडियो में कैसे लगे। अगर इससे रिलेटेड आपको और भी ऐसे ही वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके बस जरूर बताइएगा। इसी प्रकार के वीडियो मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी लेके आऊंगा, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।